हेलो डियर स्टूडेंट, मैं आशा करता हूँ कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। जैसा कि आप सबको पता है कि मैं एक स्टूडेंट डाउट सीरीज चलाता हूँ, जिसमें मैं अपने स्टूडेंट के जो भी मुझे डाउट्स आते हैं, जो भी मुझे मेरे पास क्वेरीज आती हैं, उनको सोल्व करता हूँ। तो उसी सीरीज में एक और क्वेश्चन आज हम सोल्व करेंगे, जो कि डायमेंशन से रिलेटेड है, मतलब चैप्टर नंबर टू से। A person measure the depth of well by measuring the time interval between the dropping a stone and receiving the sound of impact with the bottom of well. यानी कि यहाँ पर कोई पर्सन है जो कि एक कुएँ की डेप्थ को मेजर करना चाह रहा है। ओके, कैसे? तो by dropping some stone on it, तो ये इस पत्थर को नीचे गिराएगा और जब ये पत्थर नीचे जाकर के बॉटम से लगेगा तो उस आवाज को वो रिकॉर्ड करेगा, जो भी पर्सन इस पत्थर को गिरा रहा है। It is given that the error in this measurement of time, जो टाइम मेजर कर, मेजर करने में जो एरर है वो दी हुई है 0.01 second, and he measure the depth of well to be 20 metre. तो ये जो डेप्थ है well की, it is given as 20 metre. We need to use a small g is equal to 10 meter per second square, 10 meter per second square g की वैल्यू यूज करते हुए velocity of sound is also given v equal to 300 meter per second. We need to find out the fractional error in the measurement of L upon L, यानी कि डेल्टा L upon L. तो आपको change in length upon original length, यानी कि एक तरह से कह सकते हैं डेल्टा L यहाँ पर चेंज इन लेंथ ना होकर के एरर इन लेंथ है। तो कितनी पॉसिबिलिटी है कि एरर हुई होगी, वो डेल्टा L है अपॉन उसकी ओरिजिनल जो डेप्थ है उसको हम L से डिनोट कर रहे हैं। तो आपको फ्रैक्शनल एरर निकालना है, यानी कि हमें निकालना है delta L upon L into में 100, ठीक है। ये फ्रैक्शनल एरर, क्योंकि आप ऑप्शन में देखो सभी परसेंटेज में है, तो डेल्टा L अपॉन L निकाल के उसको 100 से मल्टीप्लाई करना होगा, तभी कोई एक पॉसिबल आंसर हमारा आ पाएगा। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। तो देखो इसमें हमें डेल्टा टी दिया हुआ है और हमें निकालना है सबसे पहले डेल्टा L. Why? Because L की वैल्यू तो हमें ऑलरेडी पता है 20 मीटर है, तो अगर हम डेल्टा L निकाल पाए तो L, delta L upon L करके हम परसेंटेज एरर भी निकाल पाएँगे, ठीक है। पर वो करे कैसे, देखो उसके लिए एक इक्वेशन बनाते हैं सिंपली। जब भी आप किसी स्टोन को या कोई बॉडी को अगर आप नीचे गिरा रहे हो, मान लीजिए आप एच हाइट नीचे गिरा रहे हो, तो उसके लिए जो इक्वेशन होती है एस इक्वल टू कितनी होती है, S equal to U T plus half A T square. But क्योंकि जब आप ड्रॉप कर रहे हो तो आपने उस पत्थर को या जो भी स्टोन है उसको पकड़ा हुआ होगा, तो मैं कह सकता हूँ इनिशियल स्पीड कितनी होगी, जीरो। वो कितनी डेप्थ यहाँ पर कवर कर रहा है, मैं कह सकता हूँ it will be equal to L, ठीक है। तो एल इक्वल टू मैं इसमें लेकर के एल ले लेता हूँ, तो L equal to zero plus one upon two acceleration कितना होगा जी और टाइम कितना होगा टी का स्क्वायर, ठीक है। तो ये हमारे पास रिलेशन आ जाएगा L equal to half G T square.
मुझे एल, मुझे डेल्टा एल फाइंड करना है, उसमें मेरा इंटरेस्ट है, ठीक है। बट कैसे करें, देखो उसके लिए एक इक्वेशन बनाते हैं कि जब ये पत्थर, जब आप इसको नीचे फेंक रहे हो तो ये कितने टाइम में नीचे जा रहा है और हमें हवा, आवाज उसकी सुनाई देगी। तो एक्चुअली में यहाँ पर दो चीजें हो रही होंगी। पहला तो पत्थर एयर में मूव कर रहा है एंड then पत्थर वो जो well है उसमें जो पानी है उसमें मूव कर रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमें दो टाइम लेने, लेने पड़ेंगे। पहला उसको कितना टाइम लग रहा है, यहाँ पर ये टी वन हो जाएगा हमारा एल डिस्टेंस कवर करने में, या सॉरी इसको हाइट ले लेते हैं, एच हाइट कवर करने में कितना डिस्टेंस उसको, कितना टाइम उसको लग रहा होगा, वो हमें फाइंड करना है। तो पहले तो ये एल, एल की वजह से यहाँ पर टाइम लगेगा। दूसरा यहाँ पर जो साउंड उसको सुनाई देगी, यानी कि जब वो साउंड ऊपर आएगी तभी तो नोटिस कर रहा है, तो उसमें भी कुछ टाइम लगेगा। तो यहाँ पर हम दो टाइम लेंगे। पहला जो टोटल टाइम हो जाएगा, मैं उसको इस तरह से लिख देता हूँ, टोटल टाइम। पहला एल डेप्थ नीचे जाने में उसके लिए जो टाइम होगा, मैं इसको इस तरह से लिख सकता हूँ, T will be equal to root two L upon G, ठीक है। तो एक तो टाइम ये हमारा टी वन हो गया लेट, दूसरा वो टाइम जिस टाइम में ये ऊपर आवाज हमें सुनाई देगी, लेट वो टी टू है, तो टी वन तो हमारा हो जाएगा किसके बराबर, two L upon G. T two कैसे, देखो डिस्टेंस इज इक्वल टू कितना होता है, स्पीड इंटू टाइम। डिस्टेंस कितना कवर करना है उसको एल के बराबर, स्पीड कितनी है वी, जो भी हमारी वी दिया हुआ है थ्री जीरो जीरो वो, और लेट से ये टी टू है। तो क्या मैं लिख सकता हूँ कि टी टू की वैल्यू बराबर होगी एल अपॉन वी के, तो ये हमारा कितना आ जाएगा टोटल टाइम, ठीक है। This will be the total time जो कि, अ, जिस टाइम में वो अपनी, अ, जो कुएँ से आवाज आ रही है पत्थर गिरने पर वो सुन लेगा। ओके, नाउ हमें फाइंड करना है डेल्टा एल और हमें डेल्टा टी दिया हुआ है, तो एक काम करते हैं इसको डिफ्रेंशिएट कर देते हैं, ठीक है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, उसका तरीका है, देखो आप दोनों तरफ, मतलब कि यहाँ पर डेल्टा टी है और यहाँ पर एल दोनों तरफ दिया हुआ है, तो आप इसको डिफ्रेंशिएट कर दीजिए, टाइम को डिफ्रेंशिएट कर दीजिए विद रिस्पेक्ट टू लेंथ। तो हमारे पास कितना आ जाएगा, देखो we can write that it will be equal to delta T, तो यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। मैं इधर तो टाइम के रिस्पेक्ट में यहाँ पर चेंज देख रहा हूँ और इधर लेंथ के रिस्पेक्ट में, तो so we can write it as, just differentiate कर दीजिए आप इस गिवन इक्वेशन को बाय दी लेंथ, तो कितना हो जाएगा देखो delta T upon D L will be equal to, देखो रूट टू अपॉन जी का तो कुछ नहीं होने वाला, वो लेंथ पर डिपेंड नहीं कर रहा, डिफ्रेंशिएट करना होगा हमें किसका, रूट एल का, प्लस यहाँ पर one upon V doesn't depend on L, तो यहाँ पर डिफ्रेंशिएट करना होगा हमें जस्ट एल का, ठीक है। तो देखो हमारे पास इसके बाद मैं यहाँ लिख रहा हूँ पहली बात मैं आपको बता देता हूँ कि जब आप किसी x की पावर n का डिफ्रेंशिएट करते हो तो पावर एक आ जा, आगे आ जाती है और एक पावर कम हो जाती है, ठीक है। अब यहाँ पर देखो delta T upon delta L, ये तो है ही हमारे पास D, D T upon D L, यहाँ पर रूट टू अपॉन जी है। अब एल की पावर वन अपॉन टू का डिफ्रेंशिएशन कैसे करें, तो देखो एल की पावर वन अपॉन टू का डिफ्रेंशिएशन मैं यहाँ पर कर रहा हूँ, एल की पावर वन अपॉन टू। तो मैंने क्या कहा, एक्स की पावर एन है तो पावर आगे आ जाएगी और एक पावर कम हो जाएगी, तो यहाँ पर पावर आप आगे ले आओ और एक पावर कम कर दो, one upon two minus one. So we can write it as one upon two L की पावर माइनस के वन अपॉन टू, जिसको हम इस तरह से भी लिख सकते हैं one upon two root L, क्योंकि जब एल की पावर वन अपॉन टू ऊपर से नीचे आएगा तो वो रूट एल हो जाएगा। तो यहाँ पर इस पोर्शन का जो डिफ्रेंशिएशन है, रूट एल का जो डिफ्रेंशिएशन है वो कितना आ जाएगा, we can write it will be equal to one upon two और रूट एल, ठीक है, प्लस वन अपॉन वी। यहाँ पर आप देखो ये दोनों सिमिलर चीजें हैं, ठीक है। एक्चुअली में आप किसी फंक्शन का डिफ्रेंशिएशन उसी के रेस्पेक्ट में कर रहे हो तो वन आता है, तो एल के डिफ्रेंशिएशन एल के रेस्पेक्ट में कितना आ जाएगा, वन, ठीक है। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा, one. So this is D T upon D L, ठीक है। अब इसको मैं फिर से उसी फॉर्म में लिख देता हूँ, डेल्टा की फॉर्म में। तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, delta T upon delta L equal to root two upon G multiply में one upon two root L plus के प्लस के वन अपॉन वी, ठीक है। और हमारा मेन एम क्या है, डेल्टा टी निकाल, डेल्टा एल निकालना, बट पहले मैं इसको इस तरह से लिख देता हूँ, delta T will be equal to root two upon G multiply में one upon root two L, और डेल्टा एल को आप इधर मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये कितना आ जाएगा, delta L plus delta L upon V, ठीक है। अब ये हमारी मेन इक्वेशन है जो हमारा सारा काम सॉल्व कर देगी, सारा क्वेश्चन इसी से सॉल्व हो जाएगा। अब देखना कैसे, डेल्टा टी की वैल्यू हमें गिवन है, ठीक है, जी की वैल्यू हम 9.8 रखेंगे, एल की वैल्यू 20 गिवन है, डेल्टा एल निकालना है, डेल्टा एल निकालना है, और वी, वी की वैल्यू कितनी है, 300, ठीक है। So now we can put the value here, actually my target will be delta L upon L, इसको मुझे निकालना है, ठीक है। बट पहले यहाँ से डेल्टा एल निकाल लेंगे, फिर उसको एल से डिवाइड कर देंगे, तो वो काम कर लेते हैं पहले। तो देखो आप सभी वैल्यू पुट कर दीजिए, डेल्टा टी की वैल्यू कितनी है, zero point zero one equal to root two upon G की वैल्यू कितनी है, टेन, मल्टीप्लाई में one upon two root L, root L मतलब रूट ट्वेंटी, मल्टीप्लाई में डेल्टा एल हमें निकालना है, प्लस डेल्टा एल अपॉन में यहाँ पर वेलोसिटी कितनी रखेंगे, 300, ठीक है। तो ये इक्वेशन आ गई, इस इक्वेशन का यूज करके हमें निकालना है डेल्टा एल, ठीक है। वो मैं आपको बता देता हूँ डायरेक्ट कितना आएगा डेल्टा एल की वैल्यू।
तो when you will solve this equation you will get delta L will be equal to 0.1875। मैंने आपको यहाँ पर थोड़ा डायरेक्ट कर दिया है ताकि वीडियो ज्यादा लंबी ना हो। तो डेल्टा एल की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 0.1875, ठीक है। अब अपने मेन टारगेट पर आ जाते हैं। मेन टारगेट क्या है अपना निकालना, डेल्टा एल अपॉन एल की वैल्यू हमें फाइंड करनी है। तो उसके लिए देखो क्या करेंगे हम, I am doing it here. We can write now delta L upon L into multiply by hundred, ये हमें निकालना है। डेल्टा एल की वैल्यू हमारे पास कितनी है, 0.1875 अपॉन 20 मल्टीप्लाई बाय 100, ठीक है। तो आपको जब आप इसे सोल्व करोगे तो आपकी रफली वैल्यू जो आएगी वो लगभग आएगी 0.93 के आसपास। ये मैं अप्रोक्स वैल्यू बता रहा हूँ, ठीक है। लगभग इतनी वैल्यू आपकी आएगी जो कि इन गिवन ऑप्शन में से 1 के सबसे ज्यादा नजदीक है, ठीक है। तो जब आप इसको 100 से मल्टीप्लाई करोगे तो आपके पास जो सबसे नजदीक वैल्यू है वो उसको आपको चूज करनी है। मैंने कंप्लीट यहाँ पर, यहाँ पर ये मैंने कंप्लीट मल्टीप्लाई करके 0.93 अप्रोक्स लिखा है। So from the given option 2, 5, 1 and 3, from the given option सबसे नजदीक किसके हैं, 1 के, तो ये हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। एक बार मैं आपको दोबारा बता देता हूँ हमने कैसे किया है। सबसे पहले हमने टोटल टाइम लिखा। टोटल टाइम कैसे, स्टोन को नीचे जाने में कितना टाइम लगेगा और फिर आवाज को ऊपर आने में कितना टाइम लगेगा, तो root two L upon G plus L upon B. फिर मेरा टारगेट था डेल्टा एल निकालना, तो मैंने इसको डिफ्रेंशिएट कर दिया विद रिस्पेक्ट टू लेंथ। वैसे मैं ये डायरेक्ट इक्वेशन भी लिख सकता था, बट उससे यही होता कि फिर आपको डायरेक्टली याद रखना पड़ता है, बट मैं चाहता हूँ कि आप समझो कि ये इक्वेशन बनी कैसी है, ठीक है। आप किसी भी बुक में देखोगे तो ये इक्वेशन आपको डायरेक्टली लिखी हुई मिलेगी, बट ये आई कैसे है उसके लिए मैंने यहाँ पर डिफ्रेंशिएट करके आपको बता दिया है। तो हमारे पास delta T upon delta L की वैल्यू आएगी root two upon G one upon two root L plus one upon V, ठीक है। जब आप इसको डिफ्रेंशिएट कर दोगे तो यहाँ पर सब वैल्यू पुट करके हमने पहले डेल्टा एल की वैल्यू निकाली, उसके बाद हमें निकालना था delta L upon L into hundred. तो आप डेल्टा एल की वैल्यू पुट कीजिए, एल की वैल्यू पुट कीजिए, you will get रफली 0.93 which is approximately equal to 1%. So this was the solution for this problem. I hope कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो आप मुझे दोबारा बता सकते हैं, I will make it clear. और अगर आपका कोई और भी डाउट है so you can, uh, share your doubt on Telegram और WhatsApp to me. So till then, bye everyone and take care, see you soon.